डियर सब्सक्राइबर, तो कैसे हैं आप लोग? फ्रेंड आज हम बात करने वाले हैं SSC CPO requirement 2024 form friend कैसे फिलअप करेंगे। इसमें फ्रेंड पोस्ट नेम आप यहाँ पे देख सकते हैं सब इंस्पेक्टर को लेकर के और जो कि दिल्ली पुलिस को लेकर के, जो कि आपका कंट्रोलर को और पुलिस फोर्स को लेकर के जो सिक्योरिटी गार्ड जो होता है फ्रेंड, उस तरह का फ्रेंड जो कि यहाँ पे पोस्ट पे फ्रेंड वैकेंसी निकल के आ चुका है। फ्रेंड आज हम इसी के बारे में बात करने वाले हैं, कैसे इसका फॉर्म को फिलअप करेंगे। इसका भी फ्रेंड अप्लाई जो है कि आपका यहाँ पे जो कि अप्लाई जो होता है फ्रेंड वो नए वेबसाइट से होगा S S C dot G O V dot in पे, जो फ्रेंड एस एस सी कंडक्ट करवाता है फ्रेंड यहीं से आपका अप्लाई होगा। अगर आपने ओटीआर कर ले तो सिंपली आपको लॉगिन करके फॉर्म को भरना है, यानी कि वन टाइम रजिस्ट्रेशन। तो वन टाइम रजिस्ट्रेशन के लिए फ्रेंड मैंने ऑलरेडी वीडियो बना के चैनल पे अपलोड कर दिया, अगर आप सभी ने नहीं देखा तो जाकर के देख लेंगे। पहले फ्रेंड आपको रजिस्ट्रेशन करना ही होगा, उसके बाद ही आप किसी भी वैकेंसी को भर सकते हैं जितनी भी एसएससी के अंदर में फ्रेंड वैकेंसी आती है। कैसे फ्रेंड एडिट करना है, कैसे फ्रेंड आपको फोटो सिग्नेचर अपलोड करना है, सभी चीज को लेकर के मैंने अच्छे से डिटेल्स में बताया, तो जरूर जाकर के देख लेंगे। तो आज फ्रेंड हम इस वाले वीडियो पे बात करेंगे SSC CPO का कैसे आप फॉर्म फिलअप करेंगे। तो इसका फ्रेंड जो स्टार्टिंग डेट है चार मार्च से स्टार्ट हो चुका है और 28 मार्च तक आप फॉर्म को फ्रेंड भर सकते हैं। पेमेंट भी आप 28 मार्च तक कर सकते हैं। करेक्शन के लिए फ्रेंड इसमें डेट पहले दे दिया गया है, 30 से लेकर के 31 मार्च के बीच में आप करेक्शन भी कर सकते हैं। जो फ्रेंड आपका फीस लगने वाला है जनरल ओबीसी डब्ल्यू के लिए एक सौ रुपये, बाकी अदर कैटेगरी के लिए कोई भी चार्ज यहाँ पे नहीं है। मैं फ्रेंड आपको बता दूं एसएससी में फ्रेंड जितने भी वैकेंसी का फॉर्म का अप्लाई होता है तो S S C S T ex serviceman और फीमेल कैंडिडेट का फ्रेंड कभी भी यहाँ पे कोई भी फीस नहीं लगता, तो आप सभी को फ्रेंड पता होगा। और बाकी जनरली के लिए सौ रुपये ही चार्ज यहाँ पे लगता है फ्रेंड। इसमें जो फ्रेंड टोटल आपका फ्रेंड वैकेंसी होने वाला है वो आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है। जो एग्जाम डेट है फ्रेंड वो देख लेंगे, आपका नौ और दस और तेरह मई के बीच में आपको एग्जाम डेट फ्रेंड आपको देखने के लिए मिल जाता है। Total friend all over India से फ्रेंड कहीं से भी अगर आप आते हैं तो ईजिली फॉर्म को भर सकते हैं। और टोटल पोस्ट की फ्रेंड बात करें तो देख सकते हैं यहाँ पे चार हजार एक सौ सतासी पोस्ट फ्रेंड आपको यहाँ पे दिया गया। और 20 से 25 के बीच में फ्रेंड आपका यहाँ पे एज होना चाहिए। एक अगस्त 2024 से फ्रेंड ये कलेक्ट किया जाएगा। आपकी रिजर्वेशन पास आउट है तो इजीली फ्रेंड आप टोटल पोस्ट पे फ्रेंड जो कि फॉर्म को भर सकते हैं, या फिर अगर आप जो कि अपने अकॉर्डिंग देख लेंगे फ्रेंड अच्छी तरह से। फॉर्म को भरने फ्रेंड आपको असली वेबसाइट फ्रेंड आ जाना है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा या सर्च कर लेंगे आप वेबसाइट को इस तरह से। उसके बाद यहाँ पे आपको अप्लाई का सेक्शन में देखने को मिलता है, क्लिक करेंगे तो आपको फ्रेंड यहाँ पे दो वैकेंसी देखने के लिए मिलता है। हालांकि फ्रेंड फेज ट्वेल्व को लेकर के मैंने ऑलरेडी वीडियो बना के चैनल पे अपलोड कर दिया, अगर आप सभी नहीं देखा तो जाकर के फ्रेंड जरूर देख लें। इस वाले वैकेंसी पे फ्रेंड ऑलरेडी वीडियो है, देख लेंगे। आज हम बात करने वाले हैं इस वाले वैकेंसी का जो फ्रेंड दिल्ली पुलिस और सब इंस्पेक्टर को लेकर फ्रेंड वैकेंसी चल रहा है फ्रेंड आपका यहाँ पे सीपीओ का। यहीं पे फ्रेंड साइड में आपको अप्लाई का बटन देखने के लिए मिलता है। अप्लाई पे अगर आप क्लिक करेंगे तो आपको फ्रेंड यहाँ पे देख सकते हैं लॉगिन करने के लिए पहले बोला जाता है, तो आपको फ्रेंड लॉगिन करना है। मैंने फ्रेंड पहले इसलिए आपको बताया कि आपको पहले फ्रेंड रजिस्ट्रेशन करना है, वन टाइम रजिस्ट्रेशन जो ओटीआर होता है करेंगे तभी आप जो कि किसी भी फॉर्म को भर पाएंगे। एसएससी के जितने भी फॉर्म आते हैं यहाँ पे नीचे में देखने को मिल जाता है रजिस्ट्रेट नाउ का, इस पर क्लिक करके फ्रेंड आप यहाँ से जो कि फॉर्म को भरना स्टार्ट कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, इजी फ्रेंड। आप वीडियो देखेंगे आप खुद से रजिस्ट्रेशन कर पाएंगे, कोई भी चार्ज आपको नहीं लगेगा रजिस्ट्रेशन करने में, बिल्कुल फ्री है। आप मोबाइल फोन से हो या लैपटॉप से हो तो इजीली इस तरह से आपको इंटरफेस देखने के लिए मिलता है। कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे आपके सामने फॉर्म खुल के आ जाएगा। इजीली फ्रेंड आप जो कि फॉर्म को भर सकते हैं खुद से। अपना आधार यहाँ पे यस करेंगे, अपना आधार नंबर टाइप करेंगे, कंफर्म करेंगे, जो भी फ्रेंड आपका यहाँ पे नाम है डिटेल सर्टिफिकेट के अनुसार डिटेल्स को सारी चीज़ को फ्रेंड फिल करना है। मैंने फ्रेंड ऑलरेडी रजिस्ट्रेशन कर लिया वन टाइम ओके, तो मैं यहाँ पे फ्रेंड लॉगिन करूंगा, आईडी और पासवर्ड डाल के कैप्चर डाल के सिंपली लॉगिन पे क्लिक करेंगे। उसके बाद मैं बताता हूँ फ्रेंड कैसे आपको फॉर्म को भरना है। जैसे फ्रेंड आप लॉगिन करेंगे तो आपका फ्रेंड जो आपने वन टाइम रजिस्ट्रेशन किया था उसका फ्रेंड यहाँ पे सारा डिटेल्स फ्रेंड आपको पर्सनली देखने के लिए मिल जाता है, जो भी आपका पर्सनल डिटेल्स है कैंडिडेट का। और यहीं पे फ्रेंड साइड में देखते हैं आपको यहाँ पे एडिट रजिस्ट्रेशन डिटेल्स देखने को मिलता है। अगर आपका रजिस्ट्रेशन फॉर्म में कुछ भी गलत हो गया है तो आपको फ्रेंड फॉर्म भरने से पहले आपको जो कि एडिट करके सुधार कर लेना है। तो एडिट फ्रेंड कैसे करेंगे उसको लेकर के भी मैंने वीडियो बना के चैनल पे अपलोड कर दिया हाल ही में कुछ ही दिन पहले, तो आप लोग जरूर देख करके एडिट कर लेंगे, सुधार कर लेंगे। आप सारी चीज़ को फ्रेंड सुधार कर सकते हैं, चाहे वो नाम हो, डेट ऑफ बर्थ हो, आधार कार्ड हो, या फादर्स का नाम हो, मदर्स का नाम हो, या एड्रेस में हो, आप सभी चीज़ को अच्छी तरह से अपडेट कर सकते हैं एडिट करके। तो पहले फ्रेंड अपडेट कर लेंगे, उसके बाद फ्रेंड आपको लॉगिन करना है। इस तरह से आ जाएंगे, नीचे आएंगे फ्रेंड, यहाँ पे नीचे आएंगे फ्रेंड तो यहाँ पे फ्रेंड देखने के लिए मिलता है फ्रेंड लाइव एग्जामिनेशन सेशन में आपको यहाँ पे वैकेंसी का डिटेल्स तो देख सकते हैं फेज 12 को लेकर के। हालांकि ये फॉर्म फ्रेंड ऑलरेडी चल रहा है, 18 तक इसका भी लास्ट डेट है, तो वीडियो मैंने बना दिया, आप लोग देख लेंगे। और यहाँ पे अभी जो फ्रेंड लेटेस्ट में चल रहा है जिसके बारे में अभी बताने वाला हूँ, जिसका फ्रेंड 28 तक डेट है, तो इसके बारे में यहाँ पे अप्लाई करना है। तो यहाँ पे आपको अप्लाई का बटन देखने के लिए मिलता है, सिंपली आपको इस पर फ्रेंड क्लिक कर देना है। अप्लाई पे फ्रेंड क्लिक करेंगे, इस तरह से इंटरफेस देखने को मिलता है। सिंपली आपको यहाँ पे जो कि फिल फॉर्म पे क्लिक कर देना है। फिल फॉर्म पे फ्रेंड आप जैसे क्लिक करते हैं तो आप फ्रेंड इस तरह से पर्सनल डिटेल्स और आपके सामने इस तरह से इंटरफेस आ जाता है। यहाँ पे फ्रेंड आपका पर्सनल डिटेल्स फिल है ऑलरेडी, जो फ्रेंड आपने ओटीआर किया था फ्रेंड यहाँ पे बताया गया कि जो फ्रेंड आपने ओटीआर किया था वन टाइम रजिस्ट्रेशन, तो आपका फ्रेंड सारा डेटा उससे उठा लिया गया है और आपको फ्रेंड 1 से 18 नंबर के पेज तक आपको कुछ भी फिल नहीं करना है। तो उसके आगे फ्रेंड आपको फिल करना है, तो सिंपली आपको स्क्रॉल करके नीचे जाना है। अगर फ्रेंड आपको कुछ भी एडिट करना है तो पहले एडिट कर लेंगे, उसके बाद ही फ्रेंड आप लॉग इन करके अप्लाई करेंगे। नहीं तो फ्रेंड आप जो कि आपका जो यहाँ पे अगर गलत डेटा है तो आपका गलत डेटा से अप्लाई हो जाएगा और यहाँ से फ्रेंड आप सुधार नहीं कर सकते हैं। तो इसलिए पहले आपको सुधार कर लेना है। नीचे आ जाएंगे फ्रेंड, नीचे आएंगे फ्रेंड तो देख सकते हैं यहाँ से अठारह तक जो कि आपका मोबाइल नंबर होता है जो कि ऑलरेडी फिल है, तो आपको सिंपली यहाँ पे नेक्स्ट वाले पे क्लिक कर देना है। नेक्स्ट फ्रेंड क्लिक करेंगे तो यहाँ से आपका जो कि पर्सनल डेटा फ्रेंड सेव दिखा देता है, आपको सिंपली ओके पे क्लिक कर देना है। ओके पे फ्रेंड क्लिक करेंगे, यहाँ से फ्रेंड आपको जो कि उन्नीसवें नंबर से आपको फ्रेंड एजुकेशन डिटेल्स बताना है, आपको फॉर्म को भरना शुरू करना है। यहाँ से फ्रेंड आपको हाईएस्ट क्वालिफिकेशन आपका क्या है, टेन पास आउट है या फिर आपका टेन प्लस टू है या फिर डिप्लोमा, ग्रेजुएशन, पोस्ट ग्रेजुएशन, इनमें से जो भी है वो आप फ्रेंड यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे। आपका फ्रेंड जो है कि क्वालिफिकेशन जो कि यहाँ से फ्रेंड सेलेक्ट कर लेना है कि आपका इनमें से क्या है, जैसे बीए है, आप आपका ग्रेजुएशन कौन क्या सब्जेक्ट से कंप्लीट है, बीए, बीएससी, बीकॉम या इनमें से जो भी है आपको काफ़ी सारे ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है। तो अपने अकॉर्डिंग यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद फ्रेंड नीचे आ जाएंगे, यहाँ फिर आपको जो कि बीए ऑनर्स का भी ऑप्शन हो सकता है देखने के लिए मिलेगा। हालांकि पहले जब S S C dot N I C से करते थे तो उसमें ऑप्शन देखने को मिलता था, लेकिन शायद इसमें अभी नहीं है। तो सिंपली अपने अकॉर्डिंग बीए ऑनर्स भी आपको देखने के लिए मिलता है। तो आपका क्या है फ्रेंड, आप अपने अकॉर्डिंग ऑनर्स या फिर बीए जो भी अपने अकॉर्डिंग फ्रेंड यहाँ से सिलेक्ट करके बता देंगे। उसके बाद फ्रेंड यहाँ से आपको जो कि इक्वे स्टेटस फ्रेंड बताना है, आप पास है या फिर अपेयरिंग कैंडिडेट है जो आपने हाईएस्ट क्वालिफिकेशन बताया, तो अपने अकॉर्डिंग फ्रेंड यहाँ से अपेयरिंग वाले भी फॉर्म को भर सकते हैं। तो यहाँ से जो भी है वो चूज करेंगे, अगर पास है तो पास सेलेक्ट करेंगे। यहाँ से अपना पासिंग ईयर्स बताएंगे किस साल फ्रेंड आपका फाइनल रिजल्ट आया तो वो आप यहाँ से इस तरह से सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद आपको यहाँ से यूनिवर्सिटी बोर्ड का स्टेट क्या है वो आपको यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है। आपका फ्रेंड यूनिवर्सिटी बोर्ड का नाम क्या है तो आपको फ्रेंड यहाँ पे वो देखने के लिए मिल जाता है। जो भी फ्रेंड आपका यूनिवर्सिटी बोर्ड का नाम है वो फ्रेंड आप यहाँ से जो कि सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद यहाँ से आपको अपना अपना रोल नंबर टाइप कर देना है, टोटल परसेंटेज क्या है वो बताएंगे, और जो कि अगर आपका सीजीपीए वाले हैं तो सीजीपीए यहाँ बताएंगे, अगर परसेंटेज वाले तो परसेंटेज अपने यहाँ पे फिल करेंगे और यहाँ पे सेवन नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। अगर आप अपेयरिंग है तो अपेयरिंग चूज करेंगे तो आपका सारा चीज़ डिसेबल हो जाएगा। सिंपली आपको फिर यहाँ पे रोल नंबर टाइप करना है। बाकी आपका जो स्टेट है, आपका जो पासिंग साल फ्रेंड होगा तो वो फ्रेंड आपका जो पासिंग साल होने वाला होगा तो वो फ्रेंड आपका हो सकता है कि चौबीस ही सिर्फ आपको यहाँ पे देखने के लिए मिलेगा, चौबीस या तेईस। हालांकि अगर इस साल चूज करें तो आपको चौबीस का ही ऑप्शन हालांकि यहाँ पे आना चाहिए। तो सिंपली अपना स्टेट बता देंगे, फिर यूनिवर्सिटी, रोल नंबर, उसके बाद सेवन नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे आप सिंपली। क्वालिफिकेशन डिटेल्स फ्रेंड यहाँ पे बताने के बाद जैसे सेव करेंगे तो आप डिटेल्स फ्रेंड आपका सेव हो जाता है। इस तरह से सभी में आपको देखने मिलेगा। सिंपली ओके पे आप क्लिक कर देंगे। नेक्स्ट करेंगे फ्रेंड अगले स्टेप में एक्स सर्विसमैन स्टेटस फ्रेंड आपको बताना है। अगर एक्स सर्विसमैन है ई एस एम में तो आप बताएंगे यस करके, नहीं है तो नो पे आप क्लिक कर देंगे। Whether eligibility for special quota में अगर आप आते हैं तो अगर हैं इस तरह का तो आप बता देंगे, नहीं तो नो पे क्लिक करेंगे। हालांकि फ्रेंड ये सारी चीज़ को आप डिसेबल कर देंगे। ये सारा चीज़ फ्रेंड आपका आपका फ्रेंड नेगेटिव चीज़ के लिए यहाँ पे फ्रेंड पूछा जाता है तो सिंपली अपने अकॉर्डिंग अच्छी तरह से फ्रेंड देख लेंगे। अगर आपको यहाँ पे जैसे एज रिलैक्सेशन अगर आपको चाहिए तो यहाँ पे यस करेंगे तो आपके सामने इस तरह से ऑप्शन खुल के आ जाएगा। यहाँ से जो भी आपका कैटेगरी होगा तो उसके अकॉर्डिंग आपको यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है। अगर नहीं चाहिए तो आप नो पे क्लिक करेंगे, डिसेबल हो जाएगा। सेव एंड नेक्स्ट पे आप क्लिक करेंगे, इस तरह से डाटा फ्रेंड आपका यहाँ पे सेव हो जाएगा। इस तरह से फ्रेंड डाटा सेव हो जाता है। ओके पे आप क्लिक कर देंगे। अगले स्टेप में फ्रेंड आपको यहाँ से टेस्ट एग्जाम सेंटर बताना होता है। फ्रेंड टेस्ट रेफरेंस आप कहाँ देना चाहते हैं अपने अकॉर्डिंग जो भी फ्रेंड आपको नियरेस्ट इनमें से देखने के लिए मिलता है आप यहाँ से फ्रेंड ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे इस तरह से। उसके बाद सेकेंड आप बताएंगे कि आपको सेकेंड फ्रेंड कहाँ पे रखना है, थर्ड कहाँ पे रखना है, फ्रेंड जो भी नियरेस्ट लगता है सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद फिर नीचे आ जाएंगे और ये सब सारा ऑलरेडी डिसेबल रहेगा। फ्रेंड सिंपली आपको सेव पे क्लिक कर देना है। सेव पे क्लिक करेंगे, आपका डाटा एनसीसी सर्टिफिकेट फ्रेंड आपके पास है तो यहाँ पे यस करके बताएंगे, नहीं है तो नो पे आप क्लिक कर देंगे। तो ये सब सारा फ्रेंड आपका नो रहेगा, देख सकते हैं ये ऑलरेडी डिसेबल है। तो यहाँ पे आपका एनसीसी अगर आपके आपने किया हुआ है या फिर एनसीसी कोई भी अगर आपने सर्टिफिकेट होल्डर है तो उस तरह से आप बता देंगे, नहीं तो नो पे क्लिक करेंगे, सेव करेंगे, आपका डाटा यहाँ पे फ्रेंड सेव हो जाएगा। ओके पे आप क्लिक कर देंगे। ओके पे फ्रेंड आप क्लिक करेंगे। यहाँ से फ्रेंड आपको जो कि फोटो और सिग्नेचर अपलोड करना है। पहले था फ्रेंड कि आपको फोटो अपलोड करना पड़ता था मैनुअली, अब जाकर के जो ऐसा नहीं, अब आपको लाइव फोटो यहाँ पे अपलोड करना होता है, जिसके लिए फ्रेंड इन्होंने एक एप्लीकेशन भी बनाया हुआ है। तो वो एप्लीकेशन आपको प्ले स्टोर पे मिल जाएगा। एसएससी सर्च करेंगे डॉट जी ओ वी तो आपको जो कि एप्लीकेशन मिल जाएगा प्ले स्टोर पे। आप वहाँ से भी फॉर्म को भर सकते हैं और लाइव फोटो अच्छी तरह से अपलोड कर सकते हैं, जो कि अगर आपके पास सिस्टम नहीं है तो अगर आप मोबाइल फोन से कर रहे हैं तो, तो इसलिए फ्रेंड तो आप यहाँ पे फ्रेंड जैसे लाइव वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, जो भी फ्रेंड आपको यहाँ पे देख सकते हैं, आपको इस तरह से ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है। आपके सामने फ्रेंड कैमरा ओपन होकर आ जाता है। यहाँ से फ्रेंड आप कैप्चर करेंगे और यहाँ पे आपको सेव करने का ऑप्शन आ जाएगा। सेव करेंगे, आपका फोटो सेव हो जाएगा। उसके बाद फ्रेंड उसी तरह से आपको यहाँ पे सिग्नेचर अपलोड करना है। दस से बीस के भी फ्रेंड फाइल साइज रखेंगे। सिंपली यहाँ पे अपलोड पे क्लिक करेंगे, आपका डॉक्यूमेंट्स जहाँ भी सेलेक्ट करेंगे ओके करेंगे, आपका अपलोड हो जाएगा और यहाँ पे सेव पे आप क्लिक कर देंगे। जब फ्रेंड फोटो सिग्नेचर अपलोड करने के बाद फ्रेंड सेव एंड नेक्स्ट पे फ्रेंड जैसे आप क्लिक करेंगे तो डाटा सेव हो जाता है, ओके पे क्लिक करना होता है सेम तरीके से। उसके बाद फ्रेंड आपका यहाँ पे पेज प्रीव्यू फ्रेंड खुल के आ जाता है। तो यहाँ से फ्रेंड पेज प्रीव्यू फ्रेंड आपको जो भी डिटेल्स फ्रेंड फिल किया है आपको सभी डिटेल्स को फ्रेंड अच्छे से मिलाते हुए नीचे आ जाना है। फ्रेंड नीचे आएंगे फ्रेंड यहाँ पे फ्रेंड देख सकते हैं आपको यहाँ पे सेव एंड नेक्स्ट का ऑप्शन देख, देखने के लिए मिलता है। आपका फ्रेंड अगर सभी चीज सही तो सिंपली सभी चीज को अच्छी तरह से चेक कर लेंगे, सही होने पे आप यहाँ पे नेक्स्ट करेंगे। अगर कहीं मिस्टेक लगता है तो आप फ्रेंड यहाँ पे गो बैक पे क्लिक करके सुधार कर सकते हैं, नहीं तो सिंपली सेव एंड नेक्स्ट पे आप क्लिक कर देंगे। सेव एंड नेक्स्ट पे फ्रेंड आप क्लिक करेंगे, यहाँ से फ्रेंड आपको डिक्लेरेशन के लिए बोला जाता है। सिंपली आपको यहाँ पे डिक्लेरेशन देना है, जो कैप्चा फ्रेंड दिख रहा है यहाँ पे कैप्चा को टाइप करेंगे, फिर से आप सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे। सिंपली डिक्लेरेशन देने के बाद फ्रेंड कैप्चा जैसे सब डाल के सबमिट करते हैं तो आपका फ्रेंड फॉर्म जो है कि final receive successfully submit friend हो जाता है। देख सकते हैं आपको फ्रेंड रिसीविंग निकालने के लिए यहीं भी फ्रेंड प्रिंट एप्लीकेशन का ऑप्शन देखने मिलता है। सिंपली इस पर क्लिक करके रिसीविंग को डाउनलोड कर सकते हैं या फिर डायरेक्ट आप फ्रेंड गो टू डैशबोर्ड पे भी फ्रेंड आप जा सकते हैं। तो सिंपली आपको पहले फ्रेंड प्रिंट पे क्लिक करके रिसीविंग निकाल के डाउनलोड करके फ्रेंड रख लेंगे। उसके बाद आपको यहाँ पे गो टू पे क्लिक इस पे फ्रेंड क्लिक करेंगे तो आप ऑटोमेटिक जो कि डैशबोर्ड पे पहुंच जाते हैं। डैशबोर्ड पे फ्रेंड आने के बाद यहाँ से फ्रेंड देख सकते हैं आप यहाँ से भी अपना रिसीविंग को निकाल के फ्रेंड रख सकते हैं। देख सकते हैं फेज ट्वेल्व को लेकर के जो फ्रेंड पहले वैकेंसी चला था वो ये वो वाला रिसीविंग और जो अभी आपने friend sub inspector Delhi police को लेकर के जो फ्रेंड आपने फॉर्म को भरा था तो वो आपको यहाँ पे भी देखने के लिए मिल जाता है। तो आप सिंपली यहाँ पे अप्लाई पे क्लिक करेंगे तो अप्लाई खुल जाएगा और अपना रिसीविंग को डाउनलोड करने के लिए तो यहाँ पे माई एप्लीकेशन पे फ्रेंड क्लिक करेंगे तो आपके सामने देख सकते हैं जो भी फ्रेंड आप पोस्ट पे फॉर्म भर दे तो वो सभी का फ्रेंड यहाँ पे आपको रिसीविंग डाउनलोड करने का ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है। सब इंस्पेक्टर दिल्ली पुलिस जो अभी अभी आपने फॉर्म को भरा और जो पहले वाला जो मैंने फ्रेंड यहाँ पे भरा था फेज ट्वेल्व का तो वो भी आपको देखने के लिए मिल जाता है। एप्लीकेशन हिस्ट्री हो फ्रेंड या फिर आपका सारा चीज आपको यहीं से देखने के लिए फ्रेंड मिल जाता है। रिजल्ट एडमिट कार्ड आपको फ्रेंड यहीं से सारा चीज एक्सेस करने के लिए मिल जाता है जब आप लॉग इन करते हैं ओटीआर करते हैं। तो इसलिए फ्रेंड मैं बार बार बोल रहा हूँ आपको ओटीआर कैसे करना है, आप जरूर जाके फ्रेंड वीडियो को देख ले अच्छी तरह से, चैनल पे ऑलरेडी अपलोड है तो देखेंगे समझेंगे और वन टाइम रजिस्ट्रेशन करेंगे उसके बाद आप फॉर्म को भर सकते हैं फ्रेंड इजीली। तो फ्रेंड आपको हमारा वीडियो फ्रेंड कैसा लगा कमेंट करके बताएं। फ्रेंड चैनल पे अगर नए तो जरूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लें। मैं अपने चैनल पे फ्रेंड हर दिन एजुकेशन से रिलेटेड वीडियो को अपलोड करता रहता हूं, तो इसलिए फ्रेंड जरूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लें। मिलते हैं फ्रेंड किसी नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो देखने friend thank you so much.